ॐ नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ॐ नमः शिवाय, Guruji सदा सहाय।
जय Guruji, शुक्राना Guruji, जय Guruji संगत परिवार। आप सबको मेरा सादर प्रणाम और आप सबका Guruji के इस अद्भुत सुंदर से दरबार में बहुत बहुत स्वागत है। मेरी प्यारी संगत जो ग्लोबली थ्रू इंटरनेट Guruji के साथ इस सत्संग की ब्लेसिंग ले रही है, उनको भी मेरा सादर प्रणाम। और आप सबको आज बधाइयाँ बहुत सारी। सबसे पहले रिपब्लिक डे है आज, so happy Republic Day to all of us. And आज ऑल्सो बसंत पंचमी है, तो उसकी भी आप सबको ढेर सारी बधाइयाँ। खूब सुंदर रंग नज़र आ रहे हैं यहाँ पे, पीले पीले, और यहाँ पे भी नज़र आ रहे हैं। Guruji की दया से सजाया आपको Guruji ने। सो शुक्राना Guruji का इन खुशियों के लिए और संगत परिवार के साथ इन खुशियों को बांटने के लिए। अम, तो हम लोग यहाँ आके बैठते हैं और अक्सर हम में से कई लोगों को शायद ये ख्याल आता है, am I blessed or will I be blessed? And another thought pops in is, मुझे वो कब मिलेगी चीज़ जिसकी मुझे चाह है, right? Because we are human beings, चाह तो होती ही है। So let me just tell you one thing. Each one of us has answers to both of these thoughts, each one of us. पर शायद भूल जाते हैं, तो मैं याद दिलवाती हूँ। First question, am I blessed? So the answer is a guaranteed 100% yes, because you're sitting here. अगर Guruji की ब्लेसिंग ना होती, उनका बुलावा ना आता, तो आप यहाँ नहीं बैठते। So that is your blessing that you are here. So never forget that you are blessed if you are sitting here, if you are attending satsang any which way, if you are connected to Guruji, you are blessed. दूसरी बात जो आती है जहन में कि मुझे सच एंड सच थिंग कब मिलेगी, कितनी मिलेगी। So that again we all know the answer. कब मिलेगा और कितना मिलेगा is decided by Guruji. So छोड़ दीजिए उन पे, जब वो ठीक समझेंगे तभी मिलेगा और जितना ठीक समझेंगे उतना ही मिलेगा। जब ये पूरी मन में बात आएगी तो शांति ही शांति मिलेगी, फिर ध्यान लगाना और आसान हो जाएगा। सो you know Guruji के वचन जो Guruji ने बोल दिया, जब संगत उनके विश्वास में अपने आप को पूरा सरेंडर कर देती है, तो उनकी वाणी, उनका वचन, उनकी बोली हुई आदेश बात जहन में बैठ जाता है। ऐसे ही एक परिवार था और है, सॉरी, राय परिवार, Guruji के साथ बहुत अच्छी तरह कनेक्टेड, और बच्चे छोटे-छोटे थे तभी से जाना शुरू किया, तो बच्चे भी अच्छी तरह कनेक्ट हो गए। So the son was about to pass high school, तो राय फैमिली ऑब्वियसली Guruji के पास गई फर्दर गाइडेंस लेने के लिए कि Guruji अब बच्चा हाई स्कूल पास कर रहा है, इसको क्या करना चाहिए आगे लड़के को। वो खुद बच्चा एक्चुअली खुद पूछना चाहता था Guruji से। तो Guruji ने कहा कि अगर आर्मी में जाना है तो जनरल बन जाएगा, अगर लॉ पढ़नी है तो फिर बैरिस्टर बन जाएगा, लॉयर बन जाएगा, तो चुन ले। तो लड़के ने चुन ली law, and with Guruji's very good blessings बहुत अच्छा सक्सेसफुल लॉयर बन गया। um, बॉम्बे में अच्छी नौकरी भी लग गई, सब कुछ। So that phase of life finished, next phase of life about to begin. अब सेटल हो गए, पढ़ाई हो गई, प्रोफेशन शुरू हो गया, ऑब्वियसली शादी की बात। तो फैमिली फिर से गई Guruji से गाइडेंस लेने के लिए कि Guruji कैसी लड़की, क्या। Guruji ज़्यादा बोलते तो नहीं थे, उन्होंने कह दिया इसदी शादी जज नाल होएगी। अच्छा, तो मतलब पता चल गया, that means future wife of this young gentleman वो भी लॉयर ही होएगी। And young generation, he was seeing people, meeting people, पर किसी भी लॉयर लड़की का कहीं दूरों दूर तक कोई अता पता नहीं था। Years passed by, years actually passed by, I'll come to that. Family थोड़ा परेशान होने लगी कि ये तो लड़का बिल्कुल कहीं कंसंट्रेट नहीं कर रहा, he was open minded, हर जगह से you know मिल रहा है, जैसे भी रिश्ते भी आते हैं पहचान में वैसे भी, but no, none of the girls he is coming across और people are proposing are in the legal field. तो ये कैसे होगा? Guruji ने तो बोला जज से शादी होनी है। Time passed on and on and on. Finally this young man, उसने कह दिया मेरे को लड़की मिल गई है, अब मैंने तो शादी कर लेनी है। तो पेरेंट्स को बताया, पेरेंट्स ने कहा चलो देखते हैं क्या करती है लड़की। लड़की तो लॉ पढ़ा ही नहीं उसने, अब ये कैसे हो सकता है? एंड he was determined कि मैंने तो शादी इसी से करनी है। मतलब थोड़ा सा टेंशन हो गई घर में, क्योंकि फैमिली इतना Guruji को मानती कि Guruji ने बोला था उसमें कोई बात होगी ना, ये कैसे हो सकता है कि शादी एक लॉयर से ना हो। ठीक है लॉयर होएगी तभी तो जज बनेगी आगे जाके, बट नो, बट लड़का बहुत डिटर्मिन्ड था, बहुत एडमेंट था। तो जरा you know जैसे सारी फैमिलीज इन्वॉल्व हो जाती हैं, चाचा ताया मामा मामी सब कुछ, और दोस्त वगैरह अड़ोसी पड़ोसी सब इन्वॉल्व हो गए, और ज़्यादा पता भी नहीं था लड़की के बारे में पेरेंट्स को भी। तो पता चला लड़की का ना लास्ट नेम जज, हो गई शादी। Guruji ने कहा था ना जज से शादी होगी, ये तो नहीं कहा था कि वो जज होएगी, राइट? सो Guruji के वचन जब मान के चले, और वो शादी आपको बताऊं कब हुई? 2015 में। और Guruji ने कब प्रिडिक्ट किया था? लॉन्ग एगो, because Guruji ने अपनी सामने बोला था बच्चे को कि जज से शादी होएगी। सो मान के चलिए कि जब मिलना है तब मिलेगा, और जो Guruji ने बोला है वही मिलेगा। ये बताना चाहती थी आज मैं आपसे। आम, आज गौरव अंकल अपना सत्संग शेयर करेंगे और उसके बाद फिर आगे हम देखते हैं हमें क्या-क्या ब्लेसिंग्स आज छुप के मिली हैं इनके सत्संग में। So please try to extract everything. Satsang में जो मैसेजेस होते हैं, जो ब्लेसिंग्स होती हैं, हमारे लिए हैं।
जय Guruji aunty.
ॐ नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ॐ नमः शिवाय, Guruji सदा सहाय।